Hello students, my name is Saurabh और आज की इस वीडियो में हम क्लास टेंथ एक्सरसाइज 7.2 क्वेश्चन नंबर 6 से शुरू करेंगे। इससे पहले की वीडियो में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से 5 तक सॉल्व करा चुका हूँ। अगर वो वीडियो आप लोग नहीं देखें तो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। सो क्वेश्चन नंबर 6 ये दिया हुआ है कि if one comma two, four comma y, x comma six and three comma five are the vertices of a parallelogram taken in order, find the value of x and y. Question में ये दिया हुआ है कि एक पैरेललोग्राम में इसके चार वर्टिसेस दिए हुए हैं ए बी सी डी और इन चारों का कोऑर्डिनेट्स दिया हुआ है। यहाँ पे वैल्यू नहीं दिया हुआ है किसका, x का वैल्यू नहीं दिया हुआ है और y का वैल्यू नहीं दिया हुआ है। तो x और y का वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे? तो एक पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी होती है कि जो डायगोनल्स होते हैं पैरेललोग्राम के एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो दो डायगोनल्स हैं ए सी और बी डी, ये दोनों एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहे हैं। इट मीन्स यहाँ पे जो ओ पे जो दोनों डायगोनल्स मीट कर रहे हैं तो ओ ए का जो लेंथ होगा वही क्या होगा, ओ सी का लेंथ होगा, और जो ओ बी का लेंथ होगा वही क्या होगा, ओ डी का लेंथ होगा। तो ऐसे लिख सकते हैं कि O D equal to O B और जो ओ ए का लेंथ होगा वही क्या होगा, ओ सी का लेंथ होगा। तो यहाँ पे लिखना होगा coordinate of mid point of A C किसके इक्वल होगा, coordinate of mid point of B D के इक्वल, क्योंकि इसका जो कोऑर्डिनेट होगा बी डी का वही कोऑर्डिनेट क्या होगा, दोनों का कोऑर्डिनेट क्या होगा, इक्वल होगा। जानते हैं मिड पॉइंट फॉर्मूला क्या होता है, x one plus x two by two और y one plus y two by two, ये होता है मिड पॉइंट फार्मूला। तो इससे ए सी का कोऑर्डिनेट क्या होगा, तो यहाँ पे ए एक्स वन क्या है वन और एक्स टू क्या है एक्स, तो वन प्लस एक्स अपॉन में टू, और इस ए सी का वाई कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, तो two plus six upon two equal to क्या होगा, इस बी डी का भी सेम उसी प्रोसेस से निकालेंगे। तो बी डी में भी क्या करेंगे, three plus four upon two, और यहाँ पे क्या होगा five plus y upon two, six plus two क्या होता है एट, एट अपॉन टू क्या हो जाएगा फोर, और ये क्या होगा three plus four seven upon two, और इसको लिखेंगे फाइव प्लस वाई या वाई प्लस फाइव कुछ भी लिख सकते हैं। अब इसका देखिए एक्स कोऑर्डिनेट इसका जो होगा वही क्या होगा, इसका होगा, क्योंकि जो दोनों डायगोनल्स हैं एक दूसरे को कहाँ मीट कर रहे हैं ओ पे, तो जो इसका एक्स कोऑर्डिनेट होगा ए सी का वही कोऑर्डिनेट बी डी का भी एक्स कोऑर्डिनेट होगा। तो इसमें क्या करेंगे, ये x plus one by two equal to क्या होगा सेवन बाई टू, तो यहाँ पे लिखेंगे x plus one by two equal to seven by two. अब देखिए डिनोमिनेटर में टू है, यहाँ भी डिनोमिनेटर टू से टू क्या होगा, कैंसिल। तो x इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन उधर जाके माइनस, तो x इक्वल टू सिक्स हो गया। सेम y के लिए भी क्या करेंगे, y कोऑर्डिनेट भी दोनों डायगोनल्स का इक्वल होगा, तो फोर इक्वल टू क्या हो जाएगा, five plus y by two, ये टू इधर मल्टीप्लाई में, तो एट इक्वल टू क्या होगा, five plus y, this implies y equal to क्या हो जाएगा, एट माइनस फाइव यानी थ्री। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या दिया हुआ है, find the coordinates of a point A where A B is the diameter of a circle whose centre is two comma minus three and B is. Question में एक दिया हुआ है, एक सर्कल दिया हुआ है जिसमें ए बी क्या है, इसका डायमीटर है, और इस एक बी का कोऑर्डिनेट दिया हुआ है वन कॉमा फोर, और सेंटर सपोज कर लेते हैं इस ओ, सेंटर का कोऑर्डिनेट क्या दिया हुआ है टू कॉमा माइनस थ्री। आपसे ये पूछ रहा है ए का कोऑर्डिनेट क्या होगा, तो ए का कोऑर्डिनेट को क्या ले लेते हैं, एक्स कॉमा वाई ले लेते हैं। तो हम मिड पॉइंट फार्मूला इसमें यूज़ करेंगे। मिड पॉइंट फार्मूला क्या होता है, जैसे ये सेंटर है तो इसमें क्या लिखेंगे, x one plus x two by two और y one plus y two by two. तो यहाँ पे x क्या है, यहाँ पे टू। मिड पॉइंट फार्मूला ये होता है ना कि x इक्वल टू क्या होता है, x one plus x two by two. अब इसमें देखिए ये ए बी लाइन है और इसका सेंटर क्या है, ओ, तो ओ में ये क्या होगा, x होगा, और ये क्या होगा, y होता है, और ये क्या होगा, x one x two, sorry x one y one, और ये क्या होगा, एक्स टू वाई टू। तो यहाँ पे x की जगह पे क्या लिख सकते हैं, टू, तो two equal to x one की जगह पे क्या लिख दे, x लिख दे रहे हैं ये वाला, और एक्स टू की जगह पे क्या लिखेंगे, वन अपॉन टू। तो ये टू इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, टू टू जा क्या होगा, four equal to x plus one, और एक्स इक्वल टू क्या हो गया, थ्री। वैसे ही अगर ये मिड पॉइंट है तो ये होगा y, और y इक्वल टू क्या होता है, y one plus y two by two. तो यहाँ पे लिखेंगे y इक्वल टू, पहले ये जान लीजिए फॉर्मूला क्या होता है, y equal to y one plus y two by two, ये होता है मिड पॉइंट में। तो इस केस में यहाँ पे y इसको ले रहे हैं, यहाँ पे माइनस थ्री क्योंकि सेंटर है ये, और वाई वन की जगह पे क्या ले लेंगे, ये ले लेते हैं। तो वाई वन की जगह पे और वाई टू की जगह पे क्या लिख देते हैं, फोर अपॉन टू। तो थ्री टू जा क्या होगा, सिक्स, माइनस सिक्स, और वाई वन प्लस फोर। इसको यहाँ पे एक्स वन वाई वन कर लेंगे, इससे कंफ्यूजन नहीं होगा। ये एक्स वाई सेंटर का कोऑर्डिनेट है और इसका कोऑर्डिनेट ले लेते हैं एक्स वन वाई वन।
तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, इधर आके माइनस हो जाएगा, तो वाई वन इक्वल टू क्या हो जाएगा, minus six minus four equal to क्या हो जाएगा, माइनस टेन। तो जो ए पॉइंट का डायरेक्ट आपको लिखेंगे, hence the coordinate of point A is three comma minus ten, ये लास्ट में लिख देंगे। क्वेश्चन नंबर एट ये दिया हुआ है, if A and B are minus two comma minus two and two comma minus four respectively, find the coordinates of point P such that A P equal to three by seven A B and P lies on the line segment A B. Question कुछ ऐसा दिया हुआ है कि ए बी एक लाइन है और ए का कोऑर्डिनेट भी दिया हुआ है और बी का कोऑर्डिनेट भी दिया हुआ है। पी कोई एक पॉइंट है इस पर और इसमें एक रिलेशन दिया हुआ है A P equal to three by seven of A B. अगर ए बी पूरे को अगर सेवन लेते हैं तो ए पी क्या है, थ्री पार्ट है। ए पी क्या है, थ्री पार्ट है, और ये क्या हो जाएगा, फोर पार्ट। इसका मतलब यही होता है कि A P equal to three by seven of A B, मतलब पूरे लेंथ को सेवन लेंगे तो ए पी कितना हो जाएगा, थ्री पार्ट, और बचा हुआ क्या होगा, पी बी क्या हो जाएगा, फोर पार्ट। अब आपको इस पी पॉइंट का कोऑर्डिनेट निकालना है, तो इसमें कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे, सेक्शन फार्मूला। सेक्शन फार्मूला का यूज़ करके पी पॉइंट का कोऑर्डिनेट निकाल लेंगे। तो हम जानते हैं सेक्शन फार्मूला क्या होता है, x equal to M X two plus N X one upon M plus N, और एम एन क्या होता है, यहाँ पे रेशियो लिए हैं, तो एम के जगह पे यहाँ पे क्या है थ्री, और एन के जगह पे यहाँ पे क्या है फोर, और एक्स वन ये है, वाई वन ये है, एक्स टू ये है, वाई टू ये है, ये सब का वैल्यू इसमें पुट करेंगे। तो देखिए एम के जगह पे क्या रखना है थ्री, एक्स टू के जगह पे यहाँ पे टू प्लस एन के जगह पे यहाँ पे लेंगे फोर, और एक्स वन के जगह पे माइनस टू डिवाइड में M plus N, three plus four क्या होगा सेवन, थ्री टू जा सिक्स और फोर टू जा एट अपॉन, तो ये हो जाएगा माइनस टू बाई सेवन। ये निकल गया आपका एक्स कोऑर्डिनेट। फिर वाई कोऑर्डिनेट भी ऐसे ही निकालेंगे, तो वाई कोऑर्डिनेट का फॉर्मूला जानते क्या होता है, y equal to M Y two plus N Y one divide में क्या होगा एम प्लस एन। यहाँ पे एम क्या है थ्री और वाई टू क्या है यहाँ पे माइनस फोर प्लस एन क्या है यहाँ पे फोर और वाई वन क्या है यहाँ पे माइनस टू डिवाइड में M plus N, three plus four seven, तो ये क्या होगा minus twelve minus eight upon seven, तो ये क्या हो जाएगा माइनस ट्वेंटी अपॉन सेवन। तो मेरा जो कोऑर्डिनेट पॉइंट पी का क्या हो गया माइनस टू बाई सेवन और दूसरा क्या हो जाएगा minus twenty by seven. Number nine क्या दिया हुआ है, find the coordinates of the points which divide the line segment joining minus two comma two and B two comma eight into four equal parts. तो क्वेश्चन ये है कि ए बी एक लाइन है और ए का कोऑर्डिनेट दिया हुआ है और बी का कोऑर्डिनेट दिया हुआ है। अब यहाँ पे कुछ पॉइंट्स इस पे लेते हैं, सपोज कर लेते हैं पी ले लेते हैं, क्यू ले लेते हैं और आर ले लेते हैं, तीन पॉइंट ले लेते हैं। तो यहाँ से जो ए पी का लेंथ होगा वही क्या होगा, पी क्यू का लेंथ होगा, और वही क्यू आर का लेंथ होगा, वही आर बी का लेंथ होगा। इट मीन्स कि पी क्यू आर आर ये तीन पॉइंट्स है, इस ए बी लाइन को फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है। तो सपोज कर लेते हैं ए पी का लेंथ वन होगा तो पी क्यू का भी लेंथ क्या होगा वन, क्यू आर का भी क्या होगा वन, और आर बी का भी लेंथ क्या होगा वन मान लेते हैं। तो इसमें आपको ये निकालना है पी का कोऑर्डिनेट, क्यू का कोऑर्डिनेट और आर का कोऑर्डिनेट। तो इसमें क्या करते हैं, पी का कोऑर्डिनेट को हम ले लेते हैं एक्स कॉमा वाई। तो हम सेक्शन फार्मूला का यूज़ करेंगे, जो सेम फार्मूला यूज़ कर रहे हैं सेक्शन, यहाँ से ए से पी तक कितना रेशियो है वन, और अगर बात करें यहाँ से लेके पी से लेके बी तक तो ये कितना पार्ट है, थ्री पार्ट है। तो कुछ इस तरह से लाइन बन जाएगा। आप देखिए सेक्शन, जैसे कि ए का कोऑर्डिनेट पता है और बी का कोऑर्डिनेट क्या है टू कॉमा एट। अब सपोज कर लेते हैं, मान लीजिए पी कोई पॉइंट है यहाँ पे, ये फर्स्ट पी का निकालने के लिए बता रहे हैं, तो ए से लेके पी तक कितना लेंथ है वन, और पी से लेके बी तक कितना लेंथ हो जाएगा one plus one two, two plus one three, तो ये हो गया। तो ये क्या हो गया, एम और एन का वैल्यू आ गया। तो अब सेक्शन फार्मूला का यूज करके x इक्वल टू क्या होता है, M X two plus N X one upon M plus N. यहाँ पे एम क्या है वन, एक्स टू क्या होगा यहाँ पे टू, प्लस एन क्या है थ्री, और एक्स वन, एक्स वन क्या है माइनस टू डिवाइड में M plus N, three plus one क्या होगा फोर, तो ये क्या हो जाएगा टू और थ्री टू जा सिक्स और अपॉन फोर, तो ये क्या हो जाएगा minus four upon four equal to क्या होगा माइनस वन। तो ये क्या निकल गया इस पहले वाले पॉइंट पी का, वैसे ही इसका वाई भी निकालेंगे। तो y इक्वल टू फॉर्मूला क्या होता है, M Y two plus N Y one upon M plus N. M के जगह पे वन और वाई टू के जगह पे एट प्लस एन के जगह पे थ्री और वाई वन के जगह पे यहाँ पे two upon M plus N, यानी थ्री प्लस वन फोर। के लिए आर के लिए क्या करेंगे, रेशियो क्या लेंगे, एम के जगह पे यहाँ से यहाँ तक कितना होगा वन टू थ्री पार्ट, और यहाँ से यहाँ तक क्या है वन पार्ट, तो थ्री रेशियो वन हो जाएगा। एम के जगह पे थ्री और यहाँ पे एन के जगह पे वन। इस एक्सरसाइज का जो लास्ट क्वेश्चन है question number tenth, find the area of rhombus if it vertices are three zero four comma five minus one comma four and minus two comma minus one taken in order. तो एरिया ऑफ रोम्बस होता है one by two into product of diagonals, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं one by two into D one into D two. तो यहाँ पे दो डायगोनल्स है, दोनों का लेंथ फाइंड कर लेंगे। तो सबसे पहले क्या करते हैं, एसी का लेंथ निकालते हैं। तो एसी का लेंथ कैसे निकालेंगे, यहाँ पे हम डिस्टेंस फार्मूला यूज़ करेंगे। तो डिस्टेंस फार्मूला क्या होता है, X two minus X one का square plus Y two minus Y one का स्क्वायर। तो इससे एक लेंथ निकाल लेते हैं एसी का। तो क्या करते हैं, थ्री माइनस माइनस वन, तो ये क्या हो जाएगा थ्री प्लस वन हो जाएगा, क्योंकि थ्री माइनस माइनस वन करें इसलिए प्लस वन। फिर जीरो माइनस फोर। आप किसी को किसी से माइनस कर सकते हैं, आंसर सेम आएगा। माइनस वन माइनस थ्री भी करेंगे, उसका स्क्वायर करेंगे तब भी फोर का स्क्वायर क्या होगा सिक्सटीन, और फोर माइनस जीरो तब भी क्या होगा फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, या जीरो माइनस फोर करेंगे तो माइनस फोर का भी स्क्वायर सिक्सटीन होगा, दोनों से आंसर सही आएगा। तो फोर का स्क्वायर क्या हो जाएगा, या थ्री प्लस वन क्या होगा फोर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, और यहाँ माइनस फोर का भी स्क्वायर क्या होगा सिक्सटीन, यानी स्क्वायर रूट थर्टी टू। और स्क्वायर रूट थर्टी टू को कैसे लिखें, तो इसके लिए आपको एलसीएम लेना पड़ेगा। तो टू से कितने बार जाएगा सिक्सटीन, टू से एट और फिर टू से फोर टाइम्स में, टू टू ज़ा फोर और टू वन ज़ा टू, तो कितने टू आ गए दो, दो चार एक पाँच। तो इसको रूट से बाहर निकालने का ये तरीका होता है, इनको आप लिख लीजिए पहले। कितने टू हैं दो, दो चार एक पाँच, दो दो चार। तो यहाँ पेयर बनाते हैं दो का, तो दो का जो पेयर होता है उससे एक बाहर आ जाता है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा एक टू, और इन दो के बदले एक टू बाहर आ जाएगा, और जो टू बच गया ये रूट में रह जाएगा, जो सिंगल टू बच गया ये रूट में रह जाएगा। तो टू टू जा फोर रूट टू। तो ये किसका लेंथ निकला, एसी का लेंथ निकल गया। सो ये एसी का लेंथ निकल गया। अब वैसे ही बीडी का लेंथ निकालेंगे। बीडी का लेंथ निकालने के लिए क्या करेंगे, फोर माइनस माइनस टू यानी क्या हो जाएगा फोर प्लस टू हो जाएगा। तो फोर प्लस टू क्या हो लिख दे डायरेक्ट, फोर प्लस टू क्या हो जाएगा सिक्स, सिक्स का स्क्वायर क्या हो जाएगा थर्टी सिक्स। तो यहाँ पे लिख देंगे थर्टी सिक्स प्लस, और वैसे ही अगला जो है तो ये क्या है five, five minus minus one, तो फाइव प्लस वन हो जाएगा, और फाइव प्लस वन क्या हो जाएगा सिक्स, सिक्स का स्क्वायर क्या होता है थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स प्लस थर्टी सिक्स क्या हो जाएगा सेवेंटी टू। और इसको कैसे निकालेंगे, सेम वही तरीका है, सेवेंटी टू का एलसीएम ले लेते हैं, तो ये आ जा रहा है, देखिए ये क्या आ रहा है two into two into three into three into two, एक टू बच जा रहा है इसमें भी। तो यहाँ पे ये दो, तो इन दो टू के बदले एक टू बाहर आ गया, और इन दो थ्री के बदले एक थ्री बाहर आ गया, और एक टू बच गया वो रूट के अंदर आ जाएगा। तो क्या हो गया टू थ्री या सिक्स, सिक्स रूट टू। अब दोनों का लेंथ निकल गया। अब डायरेक्ट फार्मूला में पुट कर देंगे। कौन से फार्मूला, इस फार्मूला में क्या हो जाएगा one by two into four root two into six root two. इसको कट कर देंगे, टू टू जा क्या होगा फोर, अब ये टू सिक्स जा क्या होगा twelve, twelve into root two into root two क्या होता है टू, तो क्या हो जाएगा ट्वेल्व इंटू टू क्या होता है ट्वेंटी फोर। अब स्क्वायर यूनिट्स लिखेंगे, एरिया है इसलिए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में मेरा जो होगा वो ट्रिग्नोमेट्री के ऊपर होगा। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे हमें कमेंट्स में लिख के बता सकते हैं।